करोड़ों लोगों के दिलों पर अपनी धाग जमाने वाले भाती क्रिकेट टीम के पोरुक अप्तान महेंद्रस ने धोनी का जन्दन है अज धोनी के पास जो शोहरत है उस मकाम तक पहुशना धोनी के लिए आसान नहीं रहा 23 साल की उमर में टीम इंडिया में धोनी को बुलावाया इस बुलावी के बाद धोनी ने अपने सपनों की उडान भरी मैदान पर दूम मचवाते हुए धोनी ने ना सिर्फ कहीं खिताब अपने नाम की बलकि लोगों के दिलों पर राज भी किया धोनी एक जबरदस्त खिलाडी तो थे ही लेकिन सुर्खियों में बताब आये जब उन्होंने अपने पांच में वंडे और पांच में टेस्ट में पाकिस्तान के खिलाफ दोनों मैचों में शर्तक लगाए 49 साल के हो जुके धोनी की काबिलियत देखकर BCCI के प्रतिभा अनुसंधान वकास विभाद TRW ने अपने नियुमों में बतलाव कर दिया था दिरसल धोनी को 21 साल के उम्र में BCCI के TRW यूजना में शामर किया गया था जुके इसके लिए 19 साल की ही उम्र निर्धारित थी बंगाल के पूर्व कप्तान प्रकाश पोदार की कहने पर धोनी को TRW में शामर किया गया था पोदार के आगरह पर विंग सरकर ने फैसला लिया कि प्रतिभाशाली खिलाड़ी के लिए नियम नहीं आड़े आने चाहिए पोदार के धोनी के लिए नियमों में बतलाव को लेकर बहुत ही जिलचस्प गहानी है हुआ कोच यह था कि पोदार जमशेदपुर में एक अंडर 19 मेच देखने गए उसी समय बगल के कीनन स्टेडियम में बिहार के टीम एक दिवसी मैच खेल रही थी और गेंद बार-बार स्टेडियम के बहार आ रही थी इसके बाद पोदार को उचसुकता हुई कि इतनी दूर गेंद को कौन मार रहा है जब उन्होंने पता किया तो धूनी के बारे में पता चला और फिर क्या था देखते ही देखते इस खिलारी को मौके मिलते गए और इसने हर उस मौके को आजमाया और आज ये खिलारी सबका फेवरेट है और सभी के दिलों पर राज करता है सब्सक्राइब आर चैनल और प्रेस तबेल आइकन फोर मौर अपडेट्स